शुक्रे सबसे उची शियो मूर्ति विश्वाश स्वरुपोम के व्यवसाई करण पर रास्तमन सांसद महीमा कुमारी मेवार के संसद में प्रवश्ण उठाने के बाद सोचल मीडिया और लोगों में चर्चा का विश्य बन गया सांसद ने धर्म के व्यवसाई करण पर कड़िया पती जताते हुए कहा था कि शियो मूर्ति में मनुरंजन या व्यवसाई का केंडर नहीं बनाना चाहिए उन्होंने कहा शियो मूर्ति में लिफ्ट लगाना जूते चपल पहन कर जाने से धार्मेक भावनाए आहत होती है इसलिए केंडर राज्य सरकार से अनुरोध है कि ऐसे सलो को सिर्फ धार्मेक गरूप में ही रखा जाए प्रभु श्रिनाथ जी की नगरी में जहां मेरे पीछे है इस वक्त विश्वास सरूपम यह विश्व की सबसे उची शिव प्रतिमा है इसे लेकर कल विधान सभा में इस्थानिय सांसत महिमा कुमारी मेवाड ने आपत्ति जताई महिमा कुमारी मेवाड का कहना है कि इस प्रतिमा के अंदर जूते चपल ले जाना और इसका व्यावसाइक करना धर्म का व्यावसाइक करन है और ऐसा नहीं होना चाहिए हालां कि इसे दूसरी तरीके से देखा जाए तो इस मूर्ती से न सिर इस शेत्र का बलकि आस पास के कई ग्रामिन शेत्रों में भी रोजगार के अवसर बड़े हैं और दूसरी तरफ यहां आने वाले परेटकों की संख्या में भी काफी इजाफा हुआ है आईए हम ऐसे ही कुछ परेटकों से बात करते हैं कि इस मुद्दे पर उनकी क्या राय है तो ऐसे ही एक परेटक हमारे साथ हैं आईए जानते हैं उनकी राय क्या है मैं परितुष भावसार हूं बासवाड़ा से यहां पर घुमने के लिए नादवरा दर्शन करने के लिए तो विश्वा सवरुपम के बारे में काफी अच्छा गूगल पे और इसमें पड़ा है तो देखने के लिए विश्वा सवरुपम जो मंदीर है लोगों के आस्था के लिए काफी अच्छा है मंदीर है पोजिटीव वाइब से ही यहां पर और काफी अच्छा डवलप्मेंट किया यहां पर आप बताईए आप कहां से आया हूं परकास रिबारी नाम है तो आपको क्या लगता है इस मूर्ती के बारे में जी जो शिवजी की जो मूर्ती है संसत ने जिस प्रकार से संसत में यह प्रश्न उठाया है उसके बाद आगे क्या कारवाई होती है कुल्दीब शर्मा जन टीवी नात द्वारा